Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही ब्यूटीफुल Designer top जिसे आप बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे जो मैंने फैब्रिक लिया है वो मैंने थ्री मीटर का लिया है। एंड ये जो फैब्रिक है वो मेरा कॉटन फैब्रिक है। आप चाहे तो जॉर्जेट भी यूज़ कर सकते हैं बट उसमें अस्तर लगेगा नीचे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। सो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो फैब्रिक है वो थ्री मीटर का है, वो मैंने ले रखा है। इस तरीके से मैंने ये फोर फोल्ड में रखा हुआ है, कुछ इस तरीके से ये देख सकते हैं फोर लेयर है। सबसे पहले हम इसकी दो लेयर को कट करेंगे, फ्रंट एंड बैक। सो हम सबसे पहले इसकी लंबाई बता देती हूँ जो मेरी थर्टी टू इंच है एंड इसकी जो चौड़ाई है वो हमारी है ट्वेंटी इंच इस तरीके से। सो मैं इसी तरीके से अपने तीरे का मार्क कर लूँगी। तो ये फोर लेयर में है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो उसके बाद मैं आर्म होल पे मार्क करूँगी सेवन इंचेस पे। आपको नॉर्मली आपकी जिस तरीके से आप शर्ट में मार्किंग करते हैं इस तरीके से आप मार्क कर लें। सो उसके बाद आपको अपने चेस्ट का मार्क करना है। सो इस वाले टॉप में आपको सिर्फ चेस्ट का ही मार्क करना होगा कुछ इस तरीके से। एंड उसके बाद आपको अपने आर्म होल की गहराई दे देनी है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे मैंने आर्म होल की गहराई, इसके बाद मैं अपने चेस्ट के ऊपर ये इंच टेप रखूंगी कुछ इस तरीके से एंड नीचे पे 22 इंच पे मार्क कर लेंगे कुछ इस तरीके से, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 22 इंच पे मार्क कर दिया। उसके बाद आपको ऊपर से चेक करना है। तो ये 22 इंच जो है वो मेरा 32 इंच पे आ रहा है। तो मैं 32 इंच पे कुछ इस तरीके से राउंड शेप में ले जाऊँगी यहाँ पर कुछ इस तरीके से। तो इससे जो है हमारी जो गोलाई है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी। सो इस तरीके से आपको इसमें पूरे राउंड शेप में 32 इंच पे ही पूरे पे मार्क कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी मार्किंग जो है वो कंप्लीट हो गई है गाइज, ये देख सकते हैं। एंड उसके बाद आपको जहाँ पे हमने चेस्ट का मार्किंग किया था वहाँ पे इंच टेप रखनी है एंड जहाँ पे हमने 22 इंच पे मार्क किया था वहाँ पे आपको इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है कुछ इस तरीके से। हमारा जो टॉप का शेप है वो आ जाएगा बनकर। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा सारे लाइंस को जो है वो मैंने ड्रॉ कर लिया है। सो अभी मैं इसे कट कर लूँगी पूरे ही cutting. सो गाइज यहाँ पे हमारा फ्रंट एंड बैक का पार्ट जो है वो कट हो चुका है, ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद हमें अपने नेक को कट करना है। तो मैं यहाँ पे ढाई इंच इसकी चौड़ाई लूँगी नेक की एंड लेंथ जो लूँगी मैं यहाँ पर सिक्स इंच लूँगी। तो ये मेरा फ्रंट का नेक होगा जो सिक्स इंच पे मार्क करूँगी और एक इंच पे फाइव इंच पे मार्क करूँगी जो हमारा बैक का होगा। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से लाइन ड्रॉ करके एक बॉक्स बना लेंगे, फाइव इंच पे भी एंड सिक्स इंच पे भी कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। दोनों को ही आपको राउंड शेप इस तरीके से दे देनी है। तो इसको भी हमें कट कर लेना है। तो हम पहले बैक का पार्ट कट कर लेंगे। तो बैक का नेक ही हम कट करेंगे। तो फाइव इंच वाला हमें कट कर लेना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद आप इसके अंदर से आपको बैक का पार्ट कर निकाल देना है एंड इसका फ्रंट का नेक एंड आर्म होल पे गहराई दे देनी है। तो यहाँ पे मैं बैक का पार्ट निकाल दूंगी कुछ इस तरीके से एंड फ्रंट के नेक पे एंड आर्म होल की गहराई दे देंगे हम, जिस तरीके से हर video में मैं आपको बताती हूँ। आर्म होल की गहराई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है अपनी फिटिंग के लिए। सो यहाँ पे हमारी जो cutting है वो कंप्लीट हो गई है गाइज, ये देख सकते हैं। सो इसका जो लुक है वो कुछ इस तरीके से आएगा।
सो गाइज़ यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसका लुक आया है। उसके बाद हमने फ्रंट साइड को अगेन फोल्ड करके रखा हुआ है एंड उसके बाद हमें इसकी लेंथ को मेजर कर लेना है। तो यहाँ पे जो मैं फ्रंट साइड का है वो थोड़ा शॉर्ट बनाऊँगी क्योंकि मैं इसके नीचे जो है वो फ्रिल ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैं फाइव इंच कम कर दूँगी इसे। तो यहाँ पे मैं ट्वेंटी सेवन इंचेस पे इस तरीके से मार्किंग कर लूँगी। ये देख सकते हैं आपको राउंड शेप में इसी तरीके से इंच टेप को घुमाना है एंड इससे कट कर लेना है। फाइव इंच का जो नीचे का जो पार्ट है वो हमारा फाइव इंच का होगा, जो हम लेंथ कम कर रहे हैं वो फाइव इंच की लेंथ कम कर रहे हैं। सो इसे मैं कट कर लूँगी पूरे ही पार्ट को। तो हमें फ्रंट साइड में करना है, बैक साइड को एज इट इज़ रखना है आपको। फ्रंट साइड को आपको थोड़ा सा शॉर्ट कर लेना है। सो गाइज़ यहाँ पे हमारा जो टॉप है वो कट हो चुका है नीचे से लेंथ। उसके बाद ये हमने पट्टी लिया है कंट्रास्ट में, आप चाहे इसी की भी पट्टी ले सकते हैं। सो इसकी जो लेंथ है वो वो हमारी थर्टी सिक्स इंच है, ये देख सकते हैं। एंड फोल्ड में है ये एंड लंबाई जो है वो मैंने सेवन इंचज़ लिया है, एक इंच सॉरी दो इंच ज़्यादा लिया है इसकी लेंथ से, क्योंकि ये एक इंच ऊपर से स्टिच जाएगा एंड नीचे से भी फोल्ड होएगा, तो इसलिए मैंने टू इंच एक्स्ट्रा लिया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इसके नीचे कुछ इस तरीके से फ्रिल को ऐड करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी आगे किस तरीके से ऐड करना है। सो यहाँ पे मैं अपनी स्लीव्स को कट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने डबल फोल्ड का कपड़ा लिया है, उसी फैब्रिक में से थोड़ा सा फैब्रिक बचा के मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है, इसे फोर फोल्ड कर लिया है मैंने यहाँ पर। तो इसकी जो लेंथ चौड़ाई है वो मैंने नौ इंच रखी है एंड लेंथ जो है वो मैं सेवनटीन इंच रखूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं सेवन इंचज़ पे इस तरीके से मार्क करूँगी एंड थ्री इंच की इस पर गहराई लूँगी मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पे मैं थ्री इंच पे गहराई लेने के बाद अपना आर्म होल की शेप दे दूँगी एंड नीचे से हमें अपनी मोरी का मार्किंग कर लेना है। जितनी भी आपकी मोरी हो उसमें प्लस एक इंच कर लेना है अपने सीम अलाउंस का। सो गाइज़ यहाँ पे हमने अपनी गहराई दे दी है अपनी स्लीव्स की। उसके बाद नीचे से मैं सिक्स इंच ले लूँगी एंड सिक्स इंच पे इस तरीके से मार्किंग करेंगे एंड ऊपर से नीचे तक इसके क्रॉस शेप में इस तरीके से अटैच कर देंगे लाइंस को। तो कुछ इस तरीके से हमारा स्लीव्स का शेप बन जाएगा एंड इसे हम कट कर लेंगे। सो गाइज हमारी जो स्लीव्स है वो कट हो चुकी है। उसके बाद हम मैंने अगेन इस तरीके से डबल फोल्ड फैब्रिक लिया है एंड उसके ऊपर मैं अपने फ्रंट पार्ट को रख दूंगी। आपको फ्रंट पार्ट रखना है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं। तो हमें एज इट इज़ इसे कट कर लेना है क्योंकि हमारा जो टॉप है उसके ऊपर एक और लेयर आ रखी है, ये देख सकते हैं आप फोटोज़ में। सो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं ये डबल लेयर कट करूँगी। तो हमें बैक का पार्ट को सिंगल ही रखना है एंड फ्रंट के पार्ट की दो लेयर कट करनी है। तो कुछ इस तरीके से आपको कट कर लेना है, एज इट इज़ आपको इसे कट कर लेना है। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने फ्रंट की दो लेयर कट कर ली हैं। उसके बाद हम नीचे की तरफ एक पार्ट में इस तरीके से फ्रिल ऐड करेंगे। सो फ्रिल के लिए आपको छोटी छोटी सी प्लेट्स डालनी है एंड पूरे ही फैब्रिक को आपको इतना ही करना है जितना आपके टॉप की चौड़ाई है। सो यहाँ पे मैंने पूरे ही फैब्रिक पे इस तरीके से प्लेट्स डालनी है एंड अपने टॉप की चौड़ाई तक ही डाली है कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर कुछ इस तरीके से रखूँगी अपनी फ्रिल को एंड इसके ऊपर इसे हम स्टिच कर लेंगे कुछ इस तरीके से, ये देख सकते हैं पूरा ही हमारा आ रहा है टॉप पर।
सो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपने टॉप को स्टिच कर लिया है, ये देख सकते हैं। नीचे से भी मैंने इसे डबल फोल्ड कर लिया जिसके इसके रॉजेज ना निकले। सो उसके बाद आपको इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करना है, जिससे पे आपने फ्रिल ऐड करी है। उसके बाद आपको इस पर एक सेकंड पार्ट रखना है। सो ये हमारे दोनों फ्रंट ही पार्ट है तो देख सकते हैं नीचे की तरफ़ हमारा राइट साइड है जो ऊपर का फैब्रिक है। उसके बाद आपको नेक पे स्टिच कर लेना है। सो यहाँ पे मैंने इसे नेक पर स्टिच कर लिया है। आपको ईजिली नेक को पलटना है तो कोई भी पट्टी वट्टी नहीं लगेगी रेप की। सो आपको ईजी ही नेक बन जाएगा आपका इसी तरीके से। आपको इसे राइट साइड पे टर्न करना है तो उसका जो लुक है वो गाइज कुछ इस तरीके से आएगा। ये देख सकते हैं हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो बिल्कुल रेडी है बनने के बाद। सो गाइज़ यहाँ पे इसे आपको चारों तरफ़ से इसे स्टिच करना है एंड अटैच कर लेना है। एंड नेक पे भी आप चाहें तो एक इस पर से स्टिच कर लें। एंड चारों तरफ़ से इसे मैं अटैच कर लूँगी जिससे इधर उधर ना हो। एंड नीचे की तरफ़ से आपको इसे सिंपल डबल फोल्ड करना है, नीचे की तरफ़ से अटैच नहीं करना है। सो यहाँ पे मैंने जो स्टिच है हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है। एंड नीचे की साइड इसे मैंने डबल फोल्ड कर लिया है, देख सकते हैं। सो गाइज़ हमें अब इसके ऊपर बैक पार्ट रखना है। बैक पार्ट का जो नेक है वो मैंने बना लिया था ऑलरेडी रेप की पट्टी से। एंड इसके ऊपर रखना है एंड इसके जो है शोल्डर अटैच कर लेना है। सो यहाँ पे मैंने अपने शोल्डर को अटैच कर लिया है, ये कुछ इस तरीके से दिखेंगे गाइस, ये देख सकते हैं। सो हम स्लीव्स में थोड़ा सा डिज़ाइन बनाएंगे तो डबल सबसे पहले आपको नीचे की मोरी डबल फोल्ड कर लेनी है। एंड इसका मैंने इलास्टिक का पीस लिया है, थ्री इंच चौड़ा है ये गाइस, ये देख सकते हैं थ्री इंच चौड़ा है ये। उसके बाद मैं इसे खींच के कुछ इस तरीके से करूँगी तो यहाँ पे इससे चुन्नट लग जाएंगे। सो यहाँ पे देख सकते हैं हमने स्लीव्स पे इस तरीके से डिज़ाइन को क्रिएट कर लिया। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी स्लीव्स को अटैच कर लूँगी। बहुत ही ईजी तरीके से मैं आपको ये टॉप बनाना बता रही हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे हमारा जो स्लीव्स है वो अटैच हो चुकी है, ये देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने ये बो बनाया है जिस पे, जिसे मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से चुन्नटों के ऊपर इस तरीके से अटैच कर लूँगी।
स्लीव्स
इसका जो लुक होगा गाइज ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा स्टिच होने के बाद। सो गाइज इसे मैं रॉन्ग साइड पे इस तरीके से टर्न कर लूँगी एंड इसकी साइड की फिटिंग दे देंगे आप। तो फिटिंग आपको नॉर्मली रखनी है, फैब्रिक के साथ साथ आपको स्टिच करना है, कोई फिटिंग आपको नहीं लगानी है इसमें। उसके बाद मैंने यहाँ पे बेल्ट बनानी है तो इसकी जो लेंथ है मैंने डबल में थर्टी फाइव इंच लिखी है एंड चौड़ाई जो है वो मैंने चार इंच की रखी है। सो गाइज़ यहाँ पे जो है मैं थोड़ी लंबी बेल्ट लूँगी। उसके बाद इसे मैं डबल फोल्ड करूँगी, ये फोर फोल्ड हो जाएगा। उसके बाद आपको इस तरीके से नोक कट कर लेनी है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना है कुछ इस तरीके से एंड डबल फोल्ड करते हुए आपको स्टिच दे देनी है चारों तरफ से, इसके तीनों तरफ से, सॉरी तीनों तरफ से आपको स्टिच देने के बाद इसे राइट साइड पे टर्न कर लेना है एंड आयरन कर लेना है। सो गाइज यहाँ पे हमारी बेल्ट जो है वो रेडी है, ये देख सकते हैं। मैंने राइट साइड करते हुए आपको नहीं दिखाई है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। सो आपको नॉर्मली आपको बीच में आपको कमर की साइड पर आपको इस तरीके से बेल्ट को बांध लेना है एंड इसका जो लुक है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आएगा गाइज, ये देख सकते हैं।
सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक। तो ये आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल हमारा ये टॉप लगा है। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। Thank you for watching, bye bye, see you next video, अल्लाह हाफिज़।